नमस्कार दोस्तों, welcome back to EduVerse news analysis. तो आप लोगों ने रिसेंटली न्यूज़ के अंदर सुना होगा कि pakistan के फॉरेन मिनिस्टर ने डायरेक्टली इंडिया के प्राइम मिनिस्टर में डायरेक्टली अटैक किया है यूनाइटेड नेशन के अंदर, जिसके तहत जो है बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट भी देखने को मिल रहा है। दिल्ली की सड़कों के ऊपर आप अगर देखेंगे कि pakistan हाई कमिश्नर के दिल के सामने, गेट के सामने यहाँ पे काफ़ी बड़े लेवल पे प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा है। नाउ देखिए, मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर कि इस एक्चुअल में हुआ क्या है, एक्चुअल में क्या चीज़ें चल रही हैं, pakistan ने क्या बोला, Jaishankar साहब ने क्या बोला, है ना, और कैसे जवाब दिए, फिर किस तरीके से लताड़ खानी पड़ी। सबसे पहले हम बेसिक देखते हैं, फिर हम आगे बढ़ने की कोशिश करें। और आप देखने की कोशिश करेंगे तो जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं एस Jaishankar जी और pakistan के भी जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, वो दोनों लोग अभी इस समय कहाँ पे हैं? इस समय पे यूएस के अंदर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर हैं, जो कि अभी मीटिंग चल रही है। अब आप देखेंगे कि क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम जो है जी ट्वेंटी का हमको समिट का वो करना है, और साथ ही साथ जो है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में अगर आप देखेंगे प्रेसिडेंट के पोस्ट में अभी इस समय कौन है, वो है इंडिया। तो आप यहाँ पे इमेज के अंदर भी देख पा रहे होंगे इंडिया यहाँ पे मेजबानी कर रहा है, प्रेसिडेंट है यूएनएससी काउंसिल का। और अगर आप देखेंगे यूएनएससी के अंदर रिसेंटली जो है अभी ग्लोबल काउंटर टेररिज्म अप्रोच चल रहा है कि किस तरीके से इस चैलेंज को हम ओवरकम करें, है ना। अब तो फिर Jaishankar साहब जी ने जो टेररिज्म के ऊपर डायरेक्टली किसको बोला, pakistan को बोला कि pakistan और चाइना जो है जो है इसका फेस है टेररिज्म का। और यहाँ पे pakistan को क्यों बोला, क्योंकि pakistan तो आप सभी को पता ही होगा कि कितना ज़्यादा वो सारी चीज़ें कर रहा है, एपिसेंटर बन चुका है, है ना, टेररिज्म वहाँ से फैला रहा है। Pakistan is the epicentre of the world terrorism के अंदर बहुत सारे टेररिस्ट यहाँ से निकल के आते हैं। साथ ही साथ चाइना भी उसे प्रमोट कर रहा है और pakistan का साथ देता है, इसलिए चाइना का भी नाम यहाँ पे Jaishankar साहब ने लिया है। और यहाँ पे pakistan ने भी कोशिश करी कि इंडिया को वो टेररिज्म वाला आ, मुद्दा को उठाए और बोले कि इंडिया भी टेररिज्म फैला रहा है, बट जिस हिसाब से यहाँ पे Jaishankar सर ने जो है डायरेक्ट अटैक किया है, यहाँ पे डायरेक्ट चीज़ों को इतना बोला है कि बिल्कुल pakistan को तो मुंह की खानी पड़ गई और pakistan बिल्कुल एक तरीके से तार तार हो गया। Jaishankar सर ने यहाँ पे डायरेक्टली मेंशन किया ओसामा बिन लादेन का कि ओसामा बिन लादेन कहाँ पाया गया था, अबोटाबाद में पाया गया था। जी हाँ, pakistan के अंदर अबोटाबाद में पाया गया था। दुनिया का सबसे बड़ा टेररिस्ट था ये, है ना। और जिससे जिसे जो है यूएस आर्मी ने यहाँ पे घुस के और फिर मारा और निकाल के लेके आए बाहर इसको, है ना। तो ये कहाँ पाया गया था? पहले तो ऐसा लगा कि ये कहीं अफगानिस्तान के अंदर किसी गुफा के अंदर होगा, पर ऐसा पाया गया कि नहीं, वो गुफा के अंदर नहीं है। कहाँ भी पाया गया है? डायरेक्टली pakistan में पाया गया है। इसलिए pakistan को कोई हक नहीं है कि वो इस तरीके से चीज़ों को बोले। डायरेक्टली यहाँ पे Jaishankar साहब ने इस तरीके से चीज़ों को बोला।
ओसामा बिन लादेन को होस्ट करना, न-, नाइबर के कन-, पार्लियामेंट में अटैक करना, ये सारी चीज़ें क्या हैं? ये सारी चीज़ 2002 में ही अटैक किया था, ये, ये सारी चीज़ें क्या हैं?
That certainly applies to state sponsorship of cross-border terrorism. Nor can hosting Osama bin Laden and attacking a neighboring parliament serve as credentials to sermonize before this council.
और रिसेंटली ही अगर आप देखेंगे तो pakistan पार्लियामेंट के अंदर इमरान खान ने क्या कह दिया था, अभी कुछ समय पहले ही इमरान खान ने क्या कहा था, इमरान खान ने, अ, ओसामा बिन लादेन को शहीद कह दिया था। आपको मैं एक छोटी सी वीडियो क्लिप भी दिखाता हूँ यहाँ पे।
एक हुआ जी उसामा बिन लादेन को इन्होंने अमेरिकन ने आके एबटाबाद में मार दिया, शहीद कर दिया। उसके बाद क्या हुआ?
अब pakistan के एक पत्रकार ने बहुत ही चतुराई से, बहुत चतुराई से Jaishankar साहब से ऐसा पूछा कि बताइए कि सर ये, अ, जो साउथ एशिया का टेररिज्म है ये कब रुकेगा, क्योंकि pakistan भी फैला रहा है टेररिज्म, इंडिया भी फैला रहा है, अफगानिस्तान भी फैला रहा है। मतलब उसने बहुत ही क्या किया, क्लेवर तरीके से इंडिया को भी इंक्लूड कर लिया। वहाँ पर Jaishankar साहब जी क्या जवाब देते हैं, ऐसा जवाब देते हैं कि बिल्कुल हक्के बक्के रह जाते हैं सारे पत्रकार और सारे लोग। यहाँ पे आप जवाब सुनिए बिल्कुल पहले तो।
Question is, how long South Asia is going to see this terrorism disseminating from New Delhi, Kabul, and you know Pakistan? How long they are going to be at war? Number one. And secondly, how about the UN resolu-, Security Council resolutions on Kashmir?
Uh, no, let, let,
Does India abide by it or not?
uh, uh, you know, you're asking the wrong minister when you say how long will we do this?
Thank you.
Because it is the ministers of Pakistan who will tell you how long Pakistan intends to practice terrorism.
अब इंडिया इतना ईजिली जो है pakistan को काउंटर कर रहा था कि pakistan को एक टाइम बाद क्या करना पड़ा, डायरेक्टली जो है यहाँ पे अटैक करना पड़ा इंडिया के ऊपर। लेकिन यहाँ पे इस, यहाँ पे एक बहुत अच्छा सा कोटेशन जो है यहाँ पे फिट बैठता है सोक्रेटिस का। अब ये इन्हें हिंदी में सुकरातू भी कहते हैं। When the debate is lost slander become the tools of losers. जो हार जाते हैं उनके लिए क्या बताया, लास्ट में आप लोगों ने भी चीज़ महसूस की होगी, कभी ना कभी देखी होगी अपने जीवन काल के अंदर कि जो हारता है एक बार डिबेट वगैरह हार जाता है तो क्या करता है, लड़ाई झगड़ा करने लगता है या चिल्ला चोट करने लगता है, गाली गलौज करने लगता है, पर्सनल अटैक करेगा, अनाप शनाप अब्यूजिव वर्ड का यूज करेगा, इस तरीके से चीज़ें करने लगता है, है ना। तो वही चीज़ यहाँ पे बताई गई है, when the debate is lost, slander becomes the tools of the losers. Simply Pakistan भी यहाँ पे वही कर रहा है। pakistan तो अपने डिप्लोमेटिक तरीके से जीत पा नहीं रहा है, तो क्या कर रहा है, डायरेक्टली अटैक करने की कोशिश कर रहा है, डायरेक्टली चीज़ों को बोल रहा है कि, अ, ऐसा है वैसा है, ये सारी चीज़ें, पर उस, उसकी बातों को वैसे भी कोई यहाँ पे इतना सीरियसली ले नहीं रहा है। तो इंडिया, इंडिया ने pakistan को इस तरीके से घेरा, इस तरीके से घेरा कि pakistan जो है मतलब एक तो हारने के बाद उस, उसमें आ ही गया है कि अब उसको डायरेक्टली अटैक करना पड़ गया। अब देखिए pakistan के जो फॉरेन मिनिस्टर है वो किस तरीके से इंडिया के ऊपर बोल रहे हैं और अटैक कर रहे हैं डायरेक्टली। छोटा सा वीडियो क्लिप आपको जरूर देखना है।
Like to remind The Honorable Foreign Minister of or the Minister for External Affairs of India, that Osama bin Laden is dead, but the butcher of Gujarat lives. And he is the Prime Minister of India. He was banned from entering this country until he became Prime Minister. This is the Prime Minister of the RSS and the Foreign Minister of the RSS. What is the RSS? The RSS draws its inspiration from Hitler's SS.
तो ये जो है pakistan के बिलावल भुट्टो जो कि फॉरेन मिनिस्टर है, तो इन्होंने, आप लोगों ने देखा किस तरीके से चीज़ों को बोला। ये बोल रहा था यहाँ पे कि, अ, जो ओसामा बिन लादेन है वो तो मर गया। बहुत ही अजीब सा रिप्लाई था, मुझे भी सुन के बड़ा सा अजीब सा लगा कि, अ, ओसामा बिन लादेन तो मर गया, और फिर डायरेक्टली आप लोगों ने देखा किस तरीके से अटैक किया कि हाँ ऐसा है ऐसा है, pakistan इंडिया को उठा उठा के डायरेक्टली बोला था। पर इस सब का कोई मतलब है नहीं, इनकी बातों को कोई सीरियस नहीं ले रहा है। हाँ, इंडिया ने फिर क्या किया, इन रिस्पॉन्स पे हम चाहते तो हम भी डायरेक्टली पर्सनल अटैक कर सकते थे, पर हमने ऐसा नहीं किया। क्यों नहीं किया? उसके कई रीजन से, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि एक गधा हो जाए तो सभी गधे हो जाए, तो वो नहीं करना है, है ना। हमने बहुत ही डिप्लोमेटिक तरीके से यहाँ पे इन चीज़ों को डील किया और उन्हें समझाया और बताया कि ये देखिए कि आपके यहाँ से किस तरीके से टेररिज्म जो है ज़्यादा फैल रहा है, है ना। एक एक चीज़, क्योंकि अब सभी लोग जानते हैं 1971 का वो दिन, और वैसे भी ये मुझे ऐसा लगता है कि ये लोग वो दिन भू-, भूल गए हैं। सीधी, सीधी सी बात है, 16 दिसंबर 2022 की बात कर रहा हूँ, विजय दिवस मनाया जाता है 16 दिसंबर 2022 को। अब सभी लोगों को ये चीज़ पता होगा कि विजय दिवस मनाया जाता है, जहाँ पे pakistan मतलब, अ, अफगान, अ, सॉरी बांग्लादेश जो है लिबरेशन डे है, है ना। तो उस वहाँ पे भी इनको मुंह की खानी पड़ गई, है ना। एथनिक बंगालीज और हिंदूज के ऊपर ये लोग जो रूल कर रहे थे और बहुत जेनोसाइड कर रहे थे, उसको यहाँ पे हमने निकाल के लेके आए थे। pakistan खुद तो कुछ कंट्रोल कर नहीं पा रहा है। अगर आप देखेंगे तो जैसे कि हमने बोला कि pakistan आप कंट्रोल करिए, है ना, अ, टेररिज्म वगैरह का, तो वो तो खुद कंट्रोल नहीं कर पा रहा है। इवन अगर आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि pakistan के अंदर ओसामा बिन लादेन जैसे बहुत बड़ा एक, अ, जो आतंकवादी, उसके साथ साथ आप देखेंगे इसके साथ इत-, सबसे ज़्यादा जो, अ, है वो कहाँ है, pakistan के अंदर है। 126 UN डेजिग्नेटेड टेररिस्ट हैं और 27 UN डेजिग्नेटेड टेररिस्ट एंटिटीज़ है। तो आप सोचिए कितनी बड़ी ये संख्या है। इस पूरे वर्ल्ड के अंदर सबसे ज़्यादा अगर कहीं पाए जाते हैं वो कहाँ पे पाए जाते हैं, pakistan के अंदर है। तो pakistan को बिल्कुल भी हक नहीं है कि वो इस तरीके से बातों को बोले या कुछ भी इन सारे, इन सारे शब्दों का यूज करे। ये तो बिल्कुल बेकार सी बात हो जाती है यहाँ पे।
तो चलिए आज का हम अपना न्यूज़पेपर स्टार्ट करते हैं। So today is 17 December 2022 and we are going to discuss the Hindu newspaper analysis. First of all look at the article which we are going to discuss, the important article. ये तो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, अभी आपको हमने अच्छे डिटेल में इसका डिस्कशन किया और समझाया। बिफोर that हम आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के साथ एक छोटी सी इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूं। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे पीडीएफ को, सॉरी, हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो नहीं किया है तो आपको जाना है EduVerse underscore news underscore analysis में और इस पेज को जरूर से जरूर आपको फॉलो करना है। यहाँ पे important articles, various news articles, बहुत सारी चीज़ें जो है हम यहाँ पे शेयर करते रहते हैं, तो आपको यहाँ से वो सारी चीज़ें मिल जाएंगी। साथ ही साथ अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो आप मुझे मेरी इंस्टाग्राम आईडी अंडरस्कोर प्रकाश द्विवेदी अंडरस्कोर में फॉलो कर सकते हैं। For any type of queries related to your exam, related to your subject, career and personal, कोई भी क्वेरीज है तो आप मुझसे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम के अंदर। चलिए आगे मूव करते हैं। और अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो लेक्चर के पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप को जरूर से ज्वाइन करना है, उसे ज्वाइन करना ना भूलें। देखिए यहाँ पे काशी तमिल संग, अ, Sangamam will unite the country, connect different language, Amit Shah ji ने ऐसा कहा है, है ना, जो कि बहुत सही चीज है। यहाँ पे इस चीज को भी आपको याद रखना है, है ना। काशी और तमिल के संगम, मतलब संगम की बात चल रही है, यहाँ पे संगम चल रहा है, एक फंक्शन चल रहा है, है ना। Kashi Tamil Sangam is an attempt to bring the culture renaissance, renaissance that will unite the country and connect different languages. Union Home Minister Amit Shah ने ये फ्राइडे को, आ, कल ही ये चीज बोली है। क्लियर। अब यहाँ पे क्या अपील किया है, यहाँ पे अपील किया है तमिलनाडु को कि the soul of the national education policy, NEP की बात कर रहा हूँ, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अंदर जो सोल है, जो आत्मा है उसकी, वो क्या है, उसकी वो जो आत्मा है एक तरीके से, किसकी आत्मा, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की जो एक कह सकते हैं ना सोल है, आत्मा है, वो क्या है, वो उसकी है मदर टंग। मदर टंग में medium of the instruction must be on the, should be on the mother tongue. NEP has pre-collated deep down. I appeal once again to Tamil Nadu to impart medical, technical and the learn, uh, legal education in the Tamil. Tamil language में लेके आए। तो लैंग्वेज को बचा के रखना और लैंग्वेज को प्रमोट करना, ये भी हमारा एक लक्ष्य बन जाता है। क्लियर हुआ बात? चलिए आगे मूव करते हैं। द इंपॉर्टेंट न्यूज आर्टिकल। इससे पहले कि हम ये देखिए, ये न्यूज आर्टिकल मैं सभी आपको बताता रहूंगा, लेकिन इस बिफोर that editorial सेक्शन को आप लोग समझ लीजिए। काउंटरिंग टेररिज्म की बात करते हैं हम इस आर्टिकल के अंदर, बहुत इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल हो जाता है। वैसे तो हम स्टार्टिंग में ही मैं आपको सारी चीज़ें समझा चुका हूं, है ना। पहले, पहले मैंने आपको बता दी काउंटरिंग टेररिज्म से रिलेटेड जो कॉन्फ्रेंस हुई थी अभी UN, यूएनएससी के अंदर, जहां पे Jaishankar जी गए और जो बातें हुई वही सारी बातें इस आर्टिकल के अंदर भी लिखी गई हैं। लेकिन इस आर्टिकल के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हैं, जैसे कि हमें और क्या-क्या अब स्टेप्स उठाना चाहिए ग्लोबल टेररिज्म काउंटर टेररिज्म अप्रोच के अंदर, वो पॉइंट्स आप यहाँ पे डाल सकते हैं, है ना। तो आपको क्या करना है, आपको एक पेज लेना है, वाइट पेज लेना है, सिंगल पेज, उसमें टेररिज्म ऊपर टॉपिक डालना है और टेररिज्म से रिलेटेड जितने भी टॉपिक हो सकें उसको आपको जितने भी पॉइंट्स हो सकें उसके अंदर आपको बस मेंशन करते हुए चलना है, है ना। यहाँ से इस आर्टिकल से मिल जाए वो लिख लो, आपको बैकग्राउंड जानना है तो बैकग्राउंड लिख लो उसका, है ना, किसी बुक्स वगैरह से ढूंढ के। इस तरीके से आपको नोट्स भी वन पेज एक आप याद रख लीजिए, मेंस के नोट्स कैसे बनाते हैं, आपको वन पेज वन टॉपिक, इसके ज़्यादा, इससे ज़्यादा आपको नहीं करना। एक पेज को एक टॉपिक के अंदर खत्म करना है, दैट्स इट। पूरा पढ़ लीजिए, जितना पढ़ना है उसको रीड करिए, बस एक एक लाइन दो दो लाइन इंक्लूड करते जाना है साल भर, एक साल तक ये चीज़ करते रहना है। जैसे अगर आप ये चीज़ करके ख़त्म करते हैं, आप देखेंगे, आपको देखने को मिलेगा कि आपने बहुत सारी चीज़ें जो है कंप्लीट कर ली हैं, ठीक है। अभी चलो अपने आर्टिकल के अंदर मूव करते हैं अपन कि Jaishankar जी ने पॉइंट आउट किया कि China continues to block the designation of Pakistan based terrorist including name this year L E T J E M, है ना। तो इनका नाम भी लिया और ये सारी चीज़ें बताया कि पाक चाइना किस तरीके से रोल प्ले कर रहा है टेररिज्म को बढ़ाने के लिए, pakistan का साथ क्यों दे रहा है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बात की गई, ठीक है। फिर यहाँ पे बताया गया कि UN counter terrorism committee meeting जो ही no money for the terror conference and the Interpol conference के लिए कोई मनी नहीं दी जाएगी। तो ये चीज़ यहाँ पे पॉइंट आउट किया। कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ देखिए, बिलावल भुट्टो की जो बातें हुई हैं, सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को दिखाई दी है, तो आई होप आप, आप लोगों को क्लियर हो गई होंगी वो चीज़ें, तो है ना। बाकी आज के कुछ आर्टिकल इतना कुछ खास नहीं, जैसे डेंजरस गैम्बल, है ना, चैनल एक्वायर्ड, डायलेमा, ये सारी चीज़, election result and dangerous false information, politically motivated newses हैं, है ना। तो इनको बिल्कुल भी रटना नहीं है ना, ध्यान में रखना है। चलिए मूव करते हैं आज के हमारे इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल की ओर, जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप पहले पेज में देखेंगे, इस पेज के अंदर स्टेट्स के अंदर के आपको मिलेगा wild elephant dies after the biting live wire near Tamil Nadu Andhra Pradesh border. Tamil Nadu Andhra Pradesh border के पास एक बेचारी हाथी, एक हथनी कह सकते हैं आप, बेचारी एक हथनी 35 साल की थी इनकी एज, 35 ईयर थी एज उस हथनी की, और वो जो हाथी जाती है और देखती है वायर वगैरह तो उसे लगता है कुछ खाने पीने का है सामान है, तो वो उसको चबाती है, और जैसे ही वो चबाती है तो इलेक्ट्रिक शॉक लगता है और इंस्टेंटेनियसली उसकी डेथ हो जाती है। तो ये एक जो टॉपिक निकल के आता है, तो एक तो मानवता, मानवता वाली चीज़ हो जाती है। आपको टेक्नोलॉजी का यूज करना है, अच्छी बात है भैया, करिए आप टेक्नोलॉजी का यूज करिए, आप डेवलपमेंट करना है बढ़िया करिए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इस बेसिस में डेवलपमेंट की लोगों की जान हानि हो रही है, है ना।
जानवर की उनका भी तो शहर है, एक तरीके से उनकी भी जमीन है, उनका भी हक बनता है इस देश के अंदर, इस पृथ्वी के अंदर, है ना। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें कुछ ऐसा लेके आना पड़ेगा, ऐसे स्टेप्स उठाने पड़ेंगे जिससे जहां उनका एरिया है वहां पे वायर ना जाए, या वायर जाए तो कुछ ऐसी जगह से जाए जहां पे वो जो है डायरेक्टली कांटेक्ट में ना आए, क्योंकि वायर की वजह से, अ, इलेक्ट्रिसिटी की वजह से हमने देखा था कि बहुत सारे जानवरों की डेथ हो रही है। प्रीवियस ईयर में भी हमने देखा, इसके ऊपर क्वेश्चन भी पूछे गए हैं, है ना। ये बहुत बड़ा मुद्दा भी है, है ना। तो इसको आपको ध्यान से देखना है। एग्जाम्पल के तौर में इसको यूज कर सकते हैं कि कैसे, अ, इलेक्ट्रिसिटी की वजह से जानवरों की डेथ हो रही। तो रिसेंट एक एग्जाम्पल आप डाल सकते हैं, a 35 year old female elephant from the forest, forest of the Gudiyatham range of Tamil Nadu was electrocuted when it reportedly bit a live, live power cable at the borewell in the agriculture field Kodalamadugu village, Kolamadugu village, बड़ा अजीब से नाम है, है ना, in the Andhra Pradesh, 40 kilometre from here on the Friday. तो ये छोटी सी इंफॉर्मेशन आपको याद रखनी है। देखिए नेक्स्ट, अ, मूव करते हैं हम, Wayanad rice festival promotes climate resilient crop. तो यहाँ पे अगर आपको देखने को मिलेगा कि वायनाड के जो राइस फेस्टिवल है वो क्या कर रहा है, वो प्रमोट कर रहा है क्राइम, क्लाइमेट रेजिलेंट क्रॉप को, ऐसे क्रॉप को प्रमोट कर रहा है जो कि क्लाइमेट रेजिलेंट है, मतलब अगर सूखा पड़े तो भी खेती हमारी बराबर चलती रहे, पैदावार बराबर होता रहे, जो कि बहुत अच्छी बात है। इसको आप यूज कर सकते हो, कहाँ पे, ऐसे के अंदर यूज कर सकते हो, कहाँ पे यूज कर सकते हो, आंसर राइटिंग में जब आप कर रहे हो तो वहां पे लिख सकते हो कि इस तरीके से चीजें को हम लेके आ रहे हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की जब बात हो एसडीजी की, तब आप इसको यूज कर सकते हो। क्लियर हुआ पॉइंट आपको। आप देखेंगे यहाँ पे, अ, Thanal has embarked on unique conservation experiment planting 300 climate resilient varieties of traditional rice of on 1.5 acre. तो ये चीज आपको याद रखनी है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट बहुत अच्छी और बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, 5 agriculture product of the Kerala get GI tag. Kerala के 5 जो हैं एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट को जीआई टैग मिल चुका है यहाँ पे, जिनके नाम आपको बाय हार्ट रट लेना, क्योंकि एक साथ मिला है, एक ना एक पूछा जाएगा, क्वेश्चन आ जाएगा, आप लोग घबरा जाएंगे, फिर आप उसका आंसर नहीं दे पाएंगे। लेकिन आप लोग तो घबराने वालों में से नहीं है। आप लोग क्या करेंगे, आप लोगों को तो ये सीक्रेट इंफॉर्मेशन पहले से पता चल गई है, आप लोग अभी से याद करके रखेंगे, एक एक दो दो बार अगर याद नहीं हो रहा तो रिवीजन कर लेंगे, और रिवीजन कर लेंगे तो आपको ये भूलेगा नहीं। ध्यान से देखिए, एक बीन से क्या नाम है, अट्टा पैडी अट्टू को कोम्बू अवारा, आवारा हूँ, है ना, बीन्स क्या बोलती है, मैं आवारा हूँ, तो बीन्स हो गई आवारा, ठीक है। फिर है रेड ग्राम, ये रेड ग्राम, ठीक है, क्या है, अट्टा पैडी, अट्टा, ये ऐसा वर्ड तो याद ही रहेगा, है ना। वैसे ये वर्ड नहीं पूछेंगे, आप यही पूछेंगे बीन हो गई, रेड ग्राम हो गया, सीसम हो गया, गार्लिक हो गया और स्नैप मेलन हो गया। तो ये सारे इंपॉर्टेंट नाम्स आपको याद रखने हैं। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। एग्रो क्लाइमेटिक कंडीशन जो है ज्योग्राफिकल एरिया की वजह से इनको यहाँ पे क्या मिला है, जीआई टैग मिला है। तो जीआई टैग आपको याद रखना है, ये चारों पांचों के नाम आपको याद होने चाहिए। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हमने आज का editorial सेक्शन तो देख लिया, साथ ही साथ अभी एक छोटी सी इंफॉर्मेशन की coordinated effort, efforts on, uh, to curb the Chinese loan app says finance minister. हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन जी, क्या बोल रही हैं ये? ये कह रही हैं कि action from the RBI side on our side including the ministry of corporate affairs has been initiated in this. जो लोन दे रहे हैं ऐसे बहुत सारे चाइनीज ऐप हैं, आप लोग भी अगर, अ, देखा होगा आप लोगों ने, या आपके आसपास कुछ लोग जो हैं एप्लीकेशन से क्या ले रहे हैं, लोन ले रहे हैं, है ना। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, कोई भी अनऑथेंटिक, अ, जो है वो वहाँ से लोन नहीं लेना। पर्सनल लोन के नाम पे आपको पहले तो लुभाते हैं, लोन दे देते हैं, फिर धीरे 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 आपके पूरे डाटा के ऊपर कैप्चर कर लेंगे। अब आप बोलेंगे सर डेटा के ऊपर कैप्चर कर लिए तो क्या हो गया, उससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही, बहुत ज़्यादा ऐसा क्राइम देखने को मिल रहा है। एक तो क्या होता है वो, अ, क्या करते हैं कि आपके सभी जो मेंबर्स, मतलब एक तरीके से आपके वो हैं कॉन्टैक्ट नंबर है, सबको डायरेक्टली मैसेज भेज देंगे। क्या मैसेज भेज देंगे कि भैया ये जो है आदमी फ्रॉड है, ये इतना ज़्यादा पैसा लेके भाग रहा है, ये मतलब इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं। फिर आपसे एक तरीके से पैसा मांगेंगे कि आप पैसा दो नहीं तो हम इस तरीके से मैसेज भेजेंगे। तो ये सारी चीज़ें भी देखने को मिली हैं। इसलिए निर्मला सीतारमन जी ने ये बोला है कि ये बारह सौ, बारह हजार नौ सौ तीन कंप्लेन जो है रिसीव हुई है against the digital lending app. जो एप्लीकेशन की मदद से डिजिटल लेंडिंग, अ, ऐप ले रहे हैं, मतलब, अ, लेंड कर रहे हैं, वो रोकना पड़ेगा। इस सारी जो, जो फ्रॉड चीज़ें उनको हमें हटाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी। फिर यहाँ पे जो रि-, अ, अ, रिजिजू जो हैं, रिजिजू है ना, जो हमारे, अ, क्या नाम से मिनिस्टर हैं, वॉलेंट, अ, लॉ मिनिस्टर हैं, तो इन्होंने क्या बोला है कि it is a voluntary. What is voluntary? Linking of the Aadhaar and the electoral ID is voluntary, ये चीज उन्होंने बोला। तो अगर आप चाहें तो करवाइए, अगर आप नहीं चाहें तो नहीं करवाइए। और the 54 crore of the nearly 95 crore voters have opted to link their Aadhaar detail with the voter ID. तो लोग अब खुद से ही आके क्या कर रहे हैं, यहाँ पे लिंकेज करवा रहे हैं। ये बिल्कुल ही वॉलेंट्री है। India likely to post highest percentage Rise in coal use. तो इंडिया जो है इन नियर फ्यूचर देखने को मिलेगा कि सबसे ज़्यादा कोल का यूज करने वाला जो है परसेंटेज बेसिस में वो कौन है, वो इंडिया है। ये चीज़ देखने को मिल सकती है। ये किसकी रिपोर्ट है? इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी आईईए की रिपोर्ट है, जो कि फ्राइडे को ही आई है, कल ही आई है। तो ये सारी चीज़ें बताई जा रही हैं जो कि एक्सपेक्टेड है, expected to increase use by seven, seven percent और द प्रीवियस ईयर से हम अगर कंपेयर करेंगे तो इस साल लगभग 7% जो है हम बढ़ा रहे हैं। नाउ अब और अबाउट लगभग कितना कह लीजिए 7%, वो कितना हो जाता है 70 मिलियन टन। याद रखिए इंडिया कितना बढ़ा रहा है, 70 मिलियन टन, 70 मिलियन टन जो कि बहुत होता है। वहीं पे अगर आप कंपेयर करेंगे as compare to the European Union that is the plus six, six percent, that is 29 million ton, and China that is plus 0.4% and that is 18 million ton. तो इंडिया का तेजी से बढ़ रहा है और नियर फ्यूचर में ऐसा हो सकता है कि जो इंडिया है most likely the, uh, highest percentage rise in the coal use, है ना। तो ये चीज आपको याद रखना है। लोकसभा ने क्लियर कर दिया है bill to add the Himachal, Himachal Haiti, Haiti या हैटी जो भी प्रोनाउंसिएशन इसका होता है, हैटी कम्युनिटी को एसटी लिस्ट के, लिस्ट के अंदर डाल दिया है। वैसे भी हमने क्या किया था, हमने 3 नाम देखे थे, 3 देखे थे, उसमें से एक को यहाँ पे डाल चुके हैं। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, है ना। ये पूछ लिया जाएगा कि हैटी जो कम्युनिटी है वो किस कम्युनिटी से बिलोंग करती है या फिर वो कहाँ की कम्युनिटी है, तो हिमाचल प्रदेश की है, एसटी कम्युनिटी से बिलोंग करती है। अब आपको ये चीज़ याद होनी चाहिए, हो जानी चाहिए, ठीक है। क्लियर हो गया बात आपको, आई होप चीज़ें क्लियर हो रही होंगी आपको। Uh, PM assist, uh, emphasis need to peace and dialogue with a phone call with a Putin. Putin के साथ फोन कॉल में पीस रखने की बात करी है, तो छोटी-छोटी चीज़ें हैं, है ना। एग्रीकल्चर, एनर्जी, ट्रांसपोर्ट, इन सब डिफेंस कॉर्पोरेशन, बायलेटरल टाइज हुआ इंडिया और रशिया के बीच में, तो ये चीज़ आप याद रख सकते हैं। नाउ एक बहुत अच्छी न्यूज़ है यार, ये मतलब आप ऐसा कह सकते हैं this is the most fantastic news. 2500 year old puzzle solve by Indian student. ढाई हजार साल पुराना जो एक पजल था, एक क्वेश्चन मार्क था, उसे इंडियन, अ, स्टूडेंट ने सॉल्व कर दिया। Indian PhD student at the University of Cambridge के अंदर संस्कृत से यहाँ पे कुछ रूल्स से कुछ वो चीज़ें ऋषि राज पोपट जी ने यहाँ पे इसको सॉल्व किया है। मुबारक हो ऋषि राज पोपट जी, आपने बहुत बढ़िया काम किया है यहाँ पे। जो पाणिनि, जो पाणिनि आप लोगों ने सुना होगा, इनका नाम सुना होगा, चलिए बताइए इनका जन्म कब हुआ था, है ना। पाणिनि के बारे में आपको बताना है। पाणिनि तो, अ, इन्होंने बोला कि, अ, पाणिनि जो है कौन है, फा-, फादर ऑफ लिंग्विस्टिक्स हैं। जो उनकी बातें हैं पाणिनि जी की, जो वो बहुत ही मतलब अद्भुत चीजें हैं, उनको समझ पाना सबकी बस की बात नहीं है। Had an extraordinary mind and he built a machine of unrivalled in the human man history, है ना। ये चीज आपको याद रखनी है, इन्होंने डिकोड किया है, ये चीज आपको याद रखनी चाहिए। क्लियर।
चलिए आगे मूव करते हैं। The next article, Japan seeks up to the defence policy, warns of China threat. तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक छोटी सी न्यूज है, कुछ इतनी खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बट एक प्रोस्पेक्ट आप लगा सकते हैं इस न्यूज से। क्या प्रोस्पेक्ट लगा सकते हैं? जापान ने क्या किया है, जापान ने चाइना को काउंटर करने के लिए अपनी जो डिफेंस स्पेंडिंग है उसको बोला है कि हम 2% ऑफ द जीडीपी कर देंगे, जो कि बहुत बड़ी है चीज है। 2% ऑफ द जीडीपी कर देंगे बाय कब तक, 2027 तक। याद रखिए, मतलब 2023, 2022, 2023 चल रहा है, ऐसा समझ लीजिए, 2022 तो खत्म, 4-5 साल के अंदर अंदर क्या कर देंगे, 2% ऑफ जीडीपी तक हम ले आएंगे, जो कि बहुत बड़ी चीज है, है ना। तो इसलिए ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है डिफेंस के अंदर। नेक्स्ट न्यूज अगर देखेंगे कि वीट सोइंग जो है 3% तक राइज हो रही है सीजनल बेसिस में। इस सीजन 286.5 लाख हेक्टर के अंदर जो है वीट की सोइंग होगी, ये आपको पता है। 3% तक ये राइज हुई है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। जहाँ पे सबसे हाईएस्ट जो है वो कौन है, मध्य प्रदेश, दूसरे नंबर पे कौन है, उत्तर प्रदेश। तो पहले नंबर पे मध्य प्रदेश, दूसरे नंबर पे उत्तर प्रदेश, ये चीज़ आपको यहाँ पे याद रखनी है। देखेंगे crude oil imports rose 52.6% to 147 billion dollar in April November. अप्रैल से नवंबर के बीच में हमने एस्टिमेट निकाला है तो 52.6% जो है, अ, क्या इंक्रीज हुआ है, हमारा क्रूड ऑयल इंपोर्ट इंक्रीज हुआ है, राइज हुआ है, रोज हुआ, याद को याद रखना है, जो कि अप्रोक्सीमेटली 146.57 बिलियन डॉलर का पड़ता है। ये आप कुछ चीज़ें चीज जो है आपको याद रखना है। गवर्नमेंट ने विंडफॉल टैक्स को कट करने की यहाँ पे कोशिश की है और यहाँ पे कट किया है विंडफॉल टैक्स को, ये चीज़ भी आपको यहाँ पे याद रखनी है। क्लियर। चलिए अब अगर आप पूछेंगे कि सर ये विंडफॉल टैक्स होता क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि विंडफॉल टैक्स क्या होता है। A tax levied on the unforeseen और unexpectedly large profit, specially on one regarded to the excessive और अनफेयरली ऑब्टेन्ड। कुछ भी ऐसा अनफेयरली ऑब्टेन हो रहा है या कुछ भी एक्सेसिव इंपोर्ट या एक्सपोर्ट हो रहा है, या सॉरी इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं, प्रोडक्शन वगैरह हो रहा है, ये सारी चीज़ें हो रही है अनफोर्सिन चीज़ें हम देख नहीं पा रहे, उसके ऊपर जो टैक्स लगता है किसी कंपनी, किसी बहुत बड़ी फैक्ट्री के अंदर लार्ज प्रॉफिट देखने को मिलता है, तो वहाँ पे उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं, क्या बोलते हैं बताइए, उसको हम कहते हैं विंडफॉल टैक्स। हवा की तरह आया और टैक्स लगा के चला गया, ठीक है, वो मेरी ज़िंदगी में हवा की तरह आया और टैक्स लगा के चला गया, टैक्स काट कर हमारा पैसा लेके चला गया, है ना। आप कुछ और ना समझिएगा यहाँ से। <laughs> चलिए आज का लेक्चर यहीं पे हम समाप्त करते हैं और कल आपसे फिर से एक बार मुलाकात होगी। लेक्चर को लाइक शेयर कमेंट तो पता ही आप लोग कर ही देते हैं, है ना। फटाफट कमेंट कर दीजिए, अब प्यारी प्यारी सी चीज़ें आपको कमेंट करनी है लेक्चर के अंदर, है ना। और लेक्चर को बिल्कुल फैला दीजिए, जितना हो सके उतना लेक्चर को फैलाने की कोशिश कीजिए। सो तब तक के लिए thank you, thank you very much for the discussion.